हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी लाइफ मज़े में चल रही होगी दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि किसके एकाउंट में 5,000 आएंगे किसके एकाउंट में 10,000 और किसके एकाउंट में 500 रुपे आएंगे दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो आपके मन में जो भी डाउट है पर्दान मंत्री जंधान योजना से एलेटिड की 500, 5000 या 10,000 आएगा और कब आएगा और किसके किसके एकाउंट में आएगा पूरा आपका डाउट क्लियर हो जाएगा वीडियो को पूरा देखे सारी सच्चाई मैं आज आपको बताऊंगा जो आपको यूट्यूब पे कोई भी यूट्यूबर नहीं बता रहा है नमस्कार दोस्तो मैसेल्फ गोविंद स्वागत करता हूँ आप सबका टेख बूकलेट यूट्यूब चैनल पे लेट्स स्टार्ट दे वीडियो दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सकाइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सकाइब करें और बेल बेटन को दबाएं ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिकेशन सबसे पहले मिलें दोस्तो परसो मैंने एक वीडियो बनाया था वहां मैंने आपको बताये था कि 500 रुपे की रासित जो जंधन एकाउंट में तीन मैंने लगातार आई है चोथे मैंने वो आएगा या नहीं आएगा या परधान मंतरी नरिन मोदी के ओर से उस पैसे को लेकर क्या डिसिजन लिया गिया है आप चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं उपर आई बेटन पर आपको लिंक मिल जाएगा आप आई बेटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों मैं जो आपको आज सचाई बताऊंगा मैं जानता हूँ कि उस सचाई को जानने के बाद आप वीडियो को तुरंद स्किप मार दोगे लेकिन मुझी सच्चाई बतानी है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ आज और मैं आपको साफ साफ सब्दों में सारी सच्चाई बताऊंगा दोस्तों मैं जानता हूँ कि 100% में 99% लोग इस वीडियो को यहीं स्किप कर देंगे लेकिन सच्चाई जाननी आपको लिए बहुत जरूरी है और अगर आप सच का साथ देना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को आँ तक देखें आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे दोस्तो मैं आज आपको साफ साफ कहे देना चाहता हूँ कि अब किसी भी जंदन एकाउंट में एक भी रुपे नहीं आएगा एक रुपे कहने का सेंस ना तो 500 आएगा ना 5000 आएगा और ना ही 10 अज़ार आएगा दोस्तो जैसा कि आपको पता होगा परधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने लॉकडाउन के समय में एनॉंस्मेंट किया था कि सभी महिला जंधन खाते में 500 रुपे की रासी तीन महिने भेजी जाएगी दोस्तो महिला मैं कह रहा हूँ पुरूस मैं नहीं कह रहा हूँ और मैं लड़कियां भी नहीं कह रहा हूँ मैं महिला कह रहा हूँ मतलब कि वो मैरिड होनी चाहिए एक लड़की महिला उस समय बनती है जब उसका विवाह हो जाता है तो अगर आपके घर में कोई ऐसी महिला होगी जो विवाहित है तब ही उसके एकाउंट में एपरिल, में और जून में 500 रुपे की रासी भेजी गई होगी तो आप इस बात से भी कन्फ्यूज ना हो कि पुरुस के एकाउंट में अगर जंधन एकाउंट उनका भी है तो उनके एकाउंटे 500 रुपे क्यों नहीं आए तो दोस्तो आपको आज साफ साफ क्लियर कर देना चाता हूँ कि एपरिल, में और जून में जंधन खाता में 500 रुपे की रासी अल्रेडी भेज दी गई है तो अब पैसा क्यों जाएगा जबकि मोदी जी ने एनॉंस्मेंट किया ही नहीं है तो क्यों पैसा जाएगा मोदी जी ने तो कहा था कि सिब तीन महने पैसे जाएगे तीन महने पैसे आपके एकाउन्ट में अल्रेडी जा चुके हैं दोस्तो अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको साफ साफ क्लियर कर देना चाता हूँ कि परधान मंत्री नरेंदर मोदी ने जो 500 रुपे की रासी तीन माईने भेजी थी वो इसलिए भेजी थी क्योंकि लोगडाउन में गरीबों को पैसी की दिक्कत आ रहे थी वो लोग अनाज नहीं खरिद पा रहे थे अपना घर नहीं चला पा रहे थे जिसके कारण मोदी जी ने उन्हें 500 रुपे रासी दी थी तीन माईने लगतार ताकि वो रासन खरिद सके अपना घर चला सके और दोस्तों अब वो रासी नहीं प्रवाइट की जाएगी क्योंकि परधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अल्रेडी एनाउस्मेंट कर दिया है कि सभी गरीब परिवारों को नवंबर तक फ्री में रासन दिया जाएगा और साथी साथ मंडरेगा के तहर उन्हें रोजगार भी मोहया कराया जा रहा है तो आप मुझे बताओ आपको 500 रुपे रासी अलग से क्यों दी जाएगी और जहां तक बात है 5000 या 10,000 का तो ये एक लोन की फैसिलिटी है जिसे बोलते हैं ओवर ड्राप्ट की फैसिलिटी ये आप ले सकते हो अपना जंधन खाता से अगर आपके पास जंधन खाता है तो इसके लिए पुरुस तथा महिला दोनों एलिजिबल है मतलब दोनों में से कोई एक जाकर ले सकता है और अगर आपके परिवार में 5 लोगों के पास माल लीजे जंधन खाता है तो पांचों को ओवर ड्राप्ट फैसिलिटी नहीं मिलेगी किसी एक को 5 या 10,000 की ओवर ड्र कि अब आपके एकाउंट में एक रूपए भी सरकार नहीं भेजेगी आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई होगी तो फ्रीज वीडियो को लाइक करिए शेर करिए कमेंट करिए और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते है तो म परे चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल बिटन को दबाइए थाइक्यू